तडे जो को तो इतिये शुरंदर चादुन्पिरी जी शुरंदर चादुरि झीन दे रूरीध पर और दाजी प然后e जीसरी आ चांद्व करूंदम जी कर दो जैसी संहितने ऌराफोड兩ू जी सभी विपक्ष के सातियों को आज पूरा दिन के लिए बाहर किया गया है और जैसा मैंने सदन के पहले दिन शुक्रवार को भी कहा था सदन की कारवाई बाती गंबीर मुद्दो के लिए बुलाई गई है विपक्ष के सातियों को साथ ना देने पर सदन की मर्यादा का उलंगन करने के लिए आज पूरा दिन के लिए मैंने बाहर का रस्ता दिखाया है और सत्ता पक्ष के सातियों से भी मेरा निवेदन है कारे सूची बद तरीके से और समय बद तरीके से अपने वक्त अव्वे को रखे नहीं तो फिर मुझे आपके लिए भी इस तरह के कोई कदम उठाने पड़ सकते हैं अब श्री अर्विन के जीवाल जी मानिनी मुख्य मंतरी निमलिकित प्रस्ताव प्रस्तूत करेंगे यह सदन मंतरी परिशद में विश्वास व्यक्त करता है मानिनी मुख्य मंतरी जी अधनिय अध्यक्षा मोहदय ये बड़े दुख की बात है कि आज इतना एहम विशे कॉन्फिडेंस मोशन के उपर इस सदर में चर्चा होनी है और विपक्ष का इतना गैर जिम्मेदाराना रवया वो चर्चा करना ही नहीं चाते वो डिस्केशन करना ही नहीं चाते वो केवल सदन की कारवाई को डिस्रप्ट करना चाते हैं वो केवल ड्रामे बाजी करना चाते हैं जिस तरह से अभी हम लोगोंने पूरे मुझे लगता टीवी चैनलों पर लाइव चल रहा होगा लोग देखेंगे कि कैसे लोगों को वोट दे दिया हमने ये क्या करते हैं सदन के अंदर बैट के चर्चा ही नहीं करते हैं ये लोग बात ही नहीं करते हैं ये बड़े दुख की बात है कि इतने गंभीर विशय वाले दिन भी इन लोगों ने इस तरह की गंदी राजनीती और छोटी राजनीती करने की कोशिश थी अध्यक्ष मौदया आज पूरे देश में लोग महंगाई की वज़े से बहुत ज़्यादा परेशान है बहुत ज़्यादा परेशान है लोगों के घर के खरचे नहीं चल रहे लोगों को कई घर, कई लोगों को मैं ऐसा जानता हूँ जो की एक टाइम की उन्होंने सबजी लेनी बंद कर दी, नमक से रोटी खा लेते हैं, कई लोगों ने दूद कम कर दिया, पूरे देश के अंदर आज महंगाई की वज़े से बहुत जादा लोग परेशान हैं, लेकिन जब लोगों से पूछो, कुछ ल लगा दिया, पिछले पांच साथ साल में इतना टैक्स लगा दिया, हर चीज में इतना टैक्स लगा दिया इन लोगों ने, जिसका कोई अंतनी है, इन्होंने दही पे टैक्स लगा दिया, 75 साल में आज तक अभी दही, लसी, छाच, शहद, गेहूं, चावल, इन चीजों प पे तो अंग्रेजों ने भी tax नहीं लगाया था इन लोगों ने tax लगा दिया इस वजह से चीज़े महंगी हो रही है इतना इन्होंने tax लगा दिया अगर आज ये लोग tax कम कर दे ये सारा तो एकदम से महँगाई देश के अंदर खतम हो जाएगी गुजरात के मेरे दोस्त बता रहे थे और तो छोड़ो इन्होंने गर्भा जो दांस है गुजरात की जो संस्कृती है पूरी दुनिया के अंदर गर्भा डांस के नाम से गुजरात जाना जाता है गर्भा डांस के उपर उन्होंने टैक्स लगा दिया, नवरात्रे, नवरात्रे के टाइम पे लोग जब देवी की पूजा करते वक्त, देवी के सामने गर्भा डांस करते हैं, उस पे भी इन्होंने टैक्स लगा दिया, उसको भी नी छोड़ा, देवी को भी नी छोड़ा, इनों लोगों ने गर्बा डांस को भी नी चोड़ा इनों ने तो इतना tax इतना tax लगा दिया हर चीज़ पर tax के rate बढ़ा दिये नहीं नहीं चीज़ों पर tax लगा जा रहे हैं जो लोगों के खाने पी निकी चीज़ें उस पर tax है इस वज़े से महंगाई हो रही है जो जन्ता को गलत फहमी है कि हमारे महंगाई अपने आप ओरी है अपने आप नहीं हो रही इन लोगों ने अनापशनाप टैक्स लगाया इस वज़े से महंगाई हो रही है एक प्रशनी उठता है कि इतना टैक्स लगा दिया तो लाखो करोड़ो अरब खरब रुपए इनके पास आ रहे हैं खरबो रुपए अरबो रुपए ये पैसा जा कहारा है ये सोचने की बात है इनके कुछ चंद अरब पती दोस्त हैं उन अरब पती दोस्तों ने वो अरब पती नी खरब पती दोस्त हैं उन्होंने बैंकों से करजे लिए किसी ने साथ हजार करोड रुपे का करजा लिया किसी ने दस हजार करोड का करजा लिया किसी ने पंद्रह हजार करोड का करजा लिया किसी ने 5,000 कροड़ का करजा लिया इन्होंने करजे लिये बैंकों से इनके दोस्तों ने करजे लेने के बाद इनकी दोस्तों की नियत खराब हो गई उन्हांने सोचा कुछा भी करकर आके अब यह करजे रफा दोफा कराओ ताकी देने ना पड़े एहसा नहीं कि इनके पास पैसे नहीं है देने को करजा वापस करने के लिए इनके पास पैसे हैं इनके पास संपत्ती है अभी भी अरब पती खरब पती हैं ये सारे लेकिन इनकी नियत खराब होगी इनोंने जाके इनको बोला सारे अरब पती दोस्तों ने इनके कि हमारे बैंकों के करजे माफ करा दो और इन्होंने एके करके बैंकों के करजे माफ कराने इनके सब के दोस्तों के बैंकों के करजे माफ कर दिये इन्होंने ये मैं नहीं कह रहा अभी थोड़े दिन पहले जब संसद का सत्र खत्म हुआ, संसद के अंदर केंदर सरकार ने खुद ये बयान दिया है कि पिछले पान साल में हमने अरब पतियों के 10,00,00,00, books by anger 15,000,00,000,000, civil defense डर्दर की ठोकरे खारे है एक किसान बिचारे ने 50,000,000,000, 쉽ारे का करजा ले रखा है उसकी जमीन कुर्की कर देते हैं यह उसका करजा माफ नहीं करते है एक बिचारा स्टूडेंट स्टूडेंटट पैसे लेके करजे लेके अपनी डिगरी करता उसके करजे माफ नहीं करते उसके पिताजी की जमीन कुरकी कर देते हैं एक बिचारा किसी दे मिडल क्लास का आदमी है उसने एक गाड़ी खरीद ली करजा लेके अगर वो एक इंस्टॉल्मेंट नहीं देता ये गाड़ी की गाड़ी जब्त करने आ जाते हैं अगर एक मिडल क्लास वाले ने घर खरीद लिया लोन लेके अगर वो एक इंस्टॉल्मेंट नहीं देता उसका घर जब्त कर लेते हैं उनको नी छोड़ते, बिचारे मिडल क्लास वाले को नी छोड़ते, स्टूडेंट को नी छोड़ते, किसान को नी छोड़ते, इन्होंने अपने दोस्तों के अरबपती, खरबपती दोस्तों के दस लाख करोड रुपए के करजे माफ कर दिये, क्या होता है, इनके कोई, एक द दूसरा दोस्त आता है मेरे जी, दस अजार करोड रूपे माफ कर दो, फिर कहते हैं, हाँ भी, चार्च पर टैक्स लगा दे, फिर वो चार्च से जतना पैसा आता है, उसे दूसरे दोस्त के करजे माफ, यह ठीक है क्या, यह तो बिलकुल गलत है, आज अगर ये लोग, आज हमारे देश से आपने पिक्चरे देखी होगी, वो कौनसे वाली थी, लगान, और भी इस तरह की कई पिक्चरे आई जिसमें मार मार के, कोडे मार मार के लगान ले रहे हैं लोगों से, वो लगान लेते थे, अत्याचार करते थे, और वो लगान लेके, टैक्स लेके, हमारे देश पे खर्च नहीं करते थे वो सारा पैसा इंग्लेंड ले जाते थे और अब उनके बाद ये अंग्रेज आएं ये भी खूब खूब खूँन चूस रहे हैं जनता का खूब टैक्स ले रहे हैं हर चीज पर टैक्स ले रहे हैं तैक्स आपके उपर खर्च नहीं कर रहे हैं आपसे टैक्स ले ले के ये सारा पैसा अपने अरपती दोस्तों के जेब में डाल रहे हैं इसलिए महँगा ही हो रही है के मैं देश की जनता से पूचना का हम ये बरदाष्ट करते रहेंगे पेट्रोल और डीजल क्यों महिंगा हो रहा है कभी सोचा हमने रोज पूरी दुनिया में हम देखते हैं पूरी दुनिया में तेल के दाम गिरते हैं और हमारे देश में दाम बढ़ते हैं ऐसा कैसी हो सकता है पूरी दुनिया में कितने ऐसे देश हैं जहां पे भारत से कहीं ज पैसा जाता है operation lotus पे यह क्या है operation lotus operation lotus है अलग-अलग राज्जियों के अंदर ये लोग MLA को डरा के MLA को खरीद के और उससे ये लोग सरकारे गिराते और अपनी सरकार बनाते हैं खूब पैसा देते हैं दिल्ली के अंदर तो हम बरदास्ट कर चुक है दिल्ली के अंदर तो हम खुद भुख तब होगी हैं अभी पिछले दिनों इन्होंने हमारे MLA को 20-20 करोड़ रुपे के अंदर हमारे MLA को इन्होंने खरीदने की कोशिश की कम से कम 12 MLA को बताया कि 20-20 करोड़ रुपे कह रहे हैं ये Operation Lotus है लेकिन दिल्ली के ये सारे MLA जिमानदार हैं इनको पैसे का लालच नहीं है इसलिए कोई नहीं भी का दिल्ली में इनका Operation Lotus इनका फेल हो गया लेकिन उन्हेंने महाराश्टर की सरकार गिरा दी इन्होंने मध्यपरदेश की सरकार गिरा दी इन्होंने करनाटक की सरकार गिरा दी इन्होंने मेगाले की सरकार गिरा दी इन्होंने गोवा की सरकार गिरा दी मनीपूर की अरनाचल परदेश की बिहार की असाम की सरकार गिरा दी और वे कुछ दिन में जारखंड की सरकार गिराने वाले हैं कैसे गिरा है ये सरकारे हमने सुनाए कि कई जगाओं पे तो इन्हों ने 50-50 करोड रुपे दी हैं एक-एक MLA को पर दिली में ये 20-20 करोड दे रहे थे 20 करोड ही माल लेते हैं चलो एक MLA को इन्हों ने 20-20 दे हैं इन्होंने अभी तक पिछले 5-7 साल में 277 MLA दूसरी पार्टियों के 277 MLA 20-20 करोड रुपे के हिसाब से 554 करोड रुपे हो गए और 800 करोड रुपे दिली के तो 63 करोड रुपे 63 करोड रुपे इन्होंने ऑपरेशन लोटस पे सरकारे गिराने में MLA खरीदने में इसलिए आपका पेट्रोल और डीजल महंगा हो रहा है अगली बार जब आपका पेट्रोल और डीजल महंगा हो समझ जाना किसी देश के अंदर किसी राज्य की सरकार गिरे तो समझ लेना कि पेट्रोल और डीजल का जो आपका दाम देखे आते हो बरवाने जाते हो लाइनो लोगों को समझ में आने लगा है आजादी के 75 साल में मुझे लगता है कि सबसे जादा ब्रश्ट अगर कोई सरकार है तो मौझूदा सरकार है के इंदर के अंदर इससे जादा ब्रश्ट सरकार आज तक कभी नहीं आई जिस तरह से ये लोग 10 लाक करोड रुपे इनके दोस्त खा गए 63 सो करोड रुपे से इन्होंने अमेले खरीदे और लाल किले पर खड़े हो के कहते हैं मैं ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं और बेवकूब बना रहे हो इस देश के लोगों को मैं ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं और कौन माने का बच्चे का दूद काट के तुम अपने MLA खरीदते हो एक गरीब के बच्चे की रोटी काट के उसकी गेहुं के उपर उसके आटे के उपर टैक्स लगा दिया उसके उसे तुम अपने अरब पती दोस्तों के खजाने भरते हो हाई लगेगी तुमें गरीब होगी अगर आज MLA खरीदना बंद कर दें आज ये अरबपती दोस्तों के करजिक करना माफ कर दें मैं दावे के साथ कहता हूँ देश से महंगाई खतम न हो जाए तो देश से तुरंट महंगाई खतम हो जाएगी अभी हम देख रहे थे इन्होंने नोटंकी करी पिछले 15-20 दिन में शराब में पैसा खा लिया शराब में पैसा खा लिया शराब में पैसा खा लिया हम दस बार पूछ लिया भई रेड मारी थी रेड में क्या निकला देला नहीं निकला रेड में कुछ नहीं निकला अब आज से उर्डर आया भई अब शाराब पर बात नह थे ञारी। अब शराब बंद अब शराब खतम शराब का जो केस था खतम सीबिया की जाच खतम गिरफतार तो अभी भी करेंगे ये क्योंकि इज़त की बात है दिखाना तो पड़ेगा गिरफतार तो परेंगे लेकिन केस में कुछ नहीं बचा केस में कुछ नहीं निकला जीरो सब जीरो निकला, कुछ नहीं निकला, अब यह इंका नया शगूफा शुरू हो गया, आज ही जो विश्वासमत हम लेकिया है, मिरको कुछ लोग पूछ रहे थे विश्वासमत की क्या जरूरत है, जी जरूरत है, यह दिखाने के लिए कि आम आदमी पार्टी का एक एक कारेकरता, एक एक मंतरी कटर इमानदार है, यह दिखाने के लिए कि मध्य परदेश में ऑपरेशन लोटस सक्सेस्फुल हो गया, गोआ में ऑपरेशन लोटस सक्सेस्फुल हो गया, करनाटक में ऑपरेशन लोटस सक्सेस्फुल हो गया, महराष्ट्र में हो गया, लेकिन दिल्ली में आके तो इसलिए ये confidence motion लेके आए हैं अध्यक्ष मौधिया मैं आपकी अनुमती से निमलिखित प्रस्ताव प्रस्तुत करता हूं कि यह सदन मंत्री परिशद में विश्वास व्यक्त करता है मानिनिय मुख्य मंत्री द्वारा प्रस्ताव प्रस्तुत करने के बाद अब सदस्य चर्चा में भाग ले सकते हैं राजेश गुपता जा धन्यवाद दिक्षा महोद्या आपने इतने मेक्पूंड विशेवे बोलने का मौका दिया वैसे तो सदन इसलिए लगाया जाता है कि उस पे बहस हो पाए और जब इन्होंने दुनिया के सबसे अच्छे सिक्षा मंत्री के उपर कुछ सवाल उठाए तो हम चाहते थे कि ये सदन में आके कुछ बात करें कुछ बहस करें लेकिन आपने देखा कि 26 तारिक को भी ये ऐसे ही भागे आज भी ये आते ही भाग गए इनकबर चानल को सबस्क्राइब करें